यदि कर्म तेरे पावन है सभी डूबेगी नहीं तेरी नाव कभी।
ऐसा नहीं है कि सोशल मीडिया के इस दौर में सब कुछ बुरा हो रहा है।
तनिका सा चाहे जगह पिया तोहरा पाव में।
हाँ, सब इंस्पेक्टर के फिज़िकल में मतलब चोट लग गया मुझे।
हम्म।
गर्दन हाई जंप लगा रहा था मैं, जिस दौरान मेरा हाथ स्लिप हो गया और मेरे गर्दन में चोट आ गई।
हम्म।
पति ही सब कुछ होता है एक पत्नी के लिए, तो अगर एक दूसरे का साथ नहीं देगा तो फिर कौन देगा?
हम्म हम्म।
छोटी छोटी आशा हो, छोटे छोटे सपने हो।
यंग हो, सुंदर हो, शादी वादी हो जाएंगी, कोई आइडिया तो दे ही रहे होंगे ना लोग।
हम नेगेटिव लोगों से बहुत दूर रहते हैं।
छोड़ के हम अपनों को सपनों में क्यों जाएं।
जी।
लड़ाई होती है कि नहीं कभी आप लोग में? किसी बात पे?
छोटा मोटा तो छोटा मोटा तो लड़ ही लेते हैं।
हम्म।
<laughs> मेरे साथ ये है तो मैं किसी भी परिस्थिति से उभर सकता हूँ।
हम्म। हम्म। जी प्रणाम, स्वागत है आपका sach Bihar में और हमें सुमित कुमार। देखिए, आज तक ना प्यार मोहब्बत के विफल होती कहानियां, परिवार टूटते, कितने सारे हमने कहानी दिखाया, क्या स्टोरी दिखाया, कैसे लोग किस तरह से समाज में लोग मतलब बट जा रहे हैं, प्यार मोहब्बत के नाम पे किस तरह के हरकतें कर रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि सोशल मीडिया के इस दौर में सब कुछ बुरा हो रहा है। आजकल लोगों को लगने लगा है कि बस इंस्टा Facebook लोगों को तोड़ रहा है, परिवारें बर्बाद कर रही है। लेकिन आज उस हकीकत से रूबरू कराने आपको आए हैं जहां पे आपको लगेगा कि नहीं, लोगों की सोच गलत अगर है तो हर जगह कोई भी जगह पे जाओ गलत ही होगा, और अगर सोच अच्छी है तो कुछ कहानियां ऐसी भी दिख सकती है आपको। इनसे आपको रूबरू कराता हूं। ये जो शख्स बैठे हैं व्हील चेयर पे, इनकी स्थिति आज से चार साल पहले ऐसे नहीं थे। बहुत होनहार व्यक्ति हैं पढ़ाई में, और इनकी पढ़ाई का लेवल क्या था इन दोनों से जानेंगे। और अब ये यूट्यूब सोशल मीडिया के माध्यम से पहचान भी अच्छा बना रहे हैं, लोगों के सामने अपनी चीज़ें रख रहे हैं, और इनकी कहानियां सुनकर जानकर लोग मोटिवेट हो रहे हैं इस डीमोटिवेशन वाले दौर में। तो सबसे पहले तो हम आप लोग दोनों का नाम जानना चाहेंगे।
मेरा नाम हुआ संदीप कुमार शर्मा।
और आपका?
नूतन शर्मा।
अच्छा, इन्हीं के नाम से ब्लॉग चैनल है आपका, Nutansvlog।
हाँ।
तो ये Nutansvlog है, और आप पढ़ने में बहुत अच्छा थे शुरुआत में।
ऐसा कोई बात नहीं है, ऐसा कोई बात नहीं है।
हम्म। अरे कैसे अच्छा बात नहीं है, ऐसा कोई बात नहीं। कितना सारा एग्जाम आप निकाले हुए हैं। हम सुने एनटीपीसी में रिजल्ट था आपको, एसआई में भी रिजल्ट था, और फिजिकल में ही ये सब हुआ है।
हाँ, सब इंस्पेक्टर के फिज़िकल में मतलब चोट लग गया मुझे।
हम्म।
गर्दन हाई जंप लगा रहा था मैं, जिस दौरान मेरा हाथ स्लिप हो गया और मेरे गर्दन में चोट आ गई, जिसके कारण मेरे रीढ़ की हड्डी में वो चोट लग गई।
हम्म। हम्म।
वो कोई नॉर्मल चोट था नहीं, हम लोग को लगा नॉर्मल पैरालाइज़ हो गया, पूरा शरीर पैरालाइज़ हो गया।
हम्म। जिसे पैरालाइज हो गया। अच्छा, तो क्या बनने का सपना था संदीप जी?
जी।
कुछ बनने का मतलब कुछ मैं ऐसा तो बोल नहीं सकता कि मुझे क्या बनना था, लेकिन ऐसा बनना था कि मुझे लोग बोले कि हाँ, ये अच्छा आदमी है।
हम्म। अच्छा आदमी है। नहीं, अच्छा आदमी तो आप अब भी हैं, ये आप अब भी कामयाब हैं इसमें।
हुँ, जी।
लेकिन ऐसी परिस्थिति आप जब कोशिश करते हैं, इतना मेहनत करते हैं कि एक नौकरी लग जाए और आप इस स्थिति में प-, प-, पहुंच जाते हैं, तो एक नाउम्मीदी सा तो होता ही है कि हमने मेरे साथ ही क्यों भगवान, ऐसा तो होता ही होगा ना।
मैं कभी ऐसा नहीं सोचता।
हम्म।
मैं कभी इस तरह का कभी सोचता ही नहीं। अगर आप नेगेटिव सोचोगे तो नेगेटिव ही होता चला जाएगा।
हम्म। हम्म।
सपोज़ कीजिए जो स्थिति होना था वो तो हो गया, अब इस स्थिति से उभरना कैसे है, उस पे ध्यान देना चाहिए था हमें।
हम्म। हम्म। शादी आपकी कितने साल पहले हुई थी?
7 साल पहले।
7 साल पहले, और 4 साल पहले ये घटना हुआ।
जी।
आप, आप उम, जब ये तैयारी करते थे, कितना तैयारी करते थे, पढ़ाई करते थे अच्छा खासा?
बहुत ज़्यादा।
कितना फिर भी?
10 से 12 घंटे पढ़ते थे।
10 से 12 घंटा पढ़ते थे? बताइए, ये सही बात है, 10 से 12 घंटा लगातार पढ़ते थे आप?
लगातार नहीं पढ़ता, बीच-बीच में उठ जाता था।
बीच में अपना जो काम है वो तो करना होता है ना, खाना-पीना, नहाना जो भी होता है।
हाँ। हम्म। एक सपना था कि सरकारी नौकरी बस ले लेना है।
बस ले लेना है, हाँ।
हम्म। जब ये पता लगा आपको कि अब ऐसे हुआ है, तो वो कितना नाउमीद, नाउमीद करने वाला सिचुएशन था उस समय?
पहले बात तो देखिए जब पता चला तो उस टाइम ये नहीं पता था कि इतना ज़्यादा चोट लग गया है।
हम्म।
बस लगा कि हाँ, नॉर्मल सा चोट लगा, हॉस्पिटल गए, वहाँ डॉक्टर देखेगा, इलाज जो भी है वो हुआ, आएँगे घर धीरे-धीरे ठीक हो जाएँगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
पता ही नहीं था कि ऐसे हो जाएगा, लेकिन फिर जब धीरे-धीरे हम गए वहाँ पे देखने के लिए तो पता चला ऐसे-ऐसे हो। फिर भी कोई बात नहीं, भगवान पे भरोसा है और साथ में है तो।
हम्म। हम्म। देखिए उसके बाद से स्ट्रगल इनका शुरू हुआ। ब्लॉग बनाना कैसे शुरू हुआ फिर? पहले क्यों लगा कि ब्लॉग बनाना चाहिए, इन चीज़ों को लोगों को दिखाना चाहिए? और सही भी है, क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे सोशल मीडिया पे हम लोग कितना खबर चलाते हैं कि ये इसको छोड़ गया, 4 साल शादी करके ऐसे छोड़ गया, इंस्टाग्राम से प्यार करके भाग गया। ये सब कहानियाँ बहुत ज़्यादा हैं। ऐसे में आपकी जो स्टोरी है ना, नॉर्मल लोगों को लग रही होगी, लेकिन आज के टाइम में एग्जाम्पल सेट करने वाला है चीज़ें। ऐसा नहीं देखती हैं इस तरह से आप लोग?
हाँ, देखते हैं, लेकिन देखिए इस तरह से नहीं करना चाहिए क्योंकि देखिए शादी के बाद तो पति पति ही सब कुछ होता है एक पत्नी के लिए।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो अगर एक-दूसरे का साथ नहीं देगा तो फिर कौन देगा?
नहीं, सच सच बताइए, ये, अ, मतलब आपके बच्चे नहीं हैं, शादी का 3-4 साल ही हुआ होगा उस समय, आपको ये लोग राय तो देते ही होंगे कि अभी यंग हो, सुंदर हो, शादी वादी हो जाएंगी, कोई आइडिया तो दे ही रहे होंगे ना लोग?
हम नेगेटिव लोगों से बहुत दूर रहते हैं, जो इस तरह का हमको राय देते हैं ना, हम उनसे बहुत दूर रहते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर कोई आपको 10 चीज़ें बोल रहा है ना तो एक चीज़ आपके माइंड में सेट हो ही जाएगा, इसलिए आप उसको साइड ही रखिए।
हम्म। नहीं, कभी भी आपके दिमाग में आया कि
नहीं, कभी भी नहीं।
कभी भी नहीं आया?
कभी भी नहीं।
आपके माँ बाप इस तरह से नहीं कभी देखते थे?
नहीं, मेरे माँ-बाप बस म मेरे ऊपर छोड़े, बेटी तुमको जो सही लगता है बस वो करो।
हम्म। हम्म। नहीं, ये बहुत, ये, ये बातें सुन के अपनी पत्नी से अच्छा लगता है कि नहीं कि ऐसी लाइफ पार्टनर हैं तब आज मैं किसी भी परिस्थिति में हूँ तो ठीक है।
मेरे साथ ये है तो मैं किसी भी परिस्थिति से उभर सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
अगर और मैं क्या बोलूँ मुझे कुछ समझ नहीं आता है। मेरा वीडियो देख के लोग मुझे मतलब ये
हाँ, मतलब ये सही है। ये देखिए कहानियाँ कितनी नॉर्मल है, एक पति-पत्नी है भैया सब सुख-दुख में साथ हैं, लेकिन आज परिस्थितियाँ इतनी सोशल मीडिया के दौर में उलट गया है ना, कि ये नॉर्मल चीज़ें भी बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी लोगों को लगता है सुन के।
मैं भी सुनता हूँ तो मुझे भी दुःख होता है।
हुँ।
ऐसा लेकिन नहीं करना चाहिए, लोगों को हमेशा अच्छे काम पे ही ध्यान देना चाहिए और गलत चीज़ जहाँ पे अगर सपोज़ कीजिए नेगेटिव थॉट आ रहा है, वहाँ पे तो जाना ही नहीं चाहिए।
हुँ। हुँ। हुँ।
जाना ही नहीं चाहिए, बिल्कुल भी दूर रहना चाहिए उससे।
हुँ।
और हमेशा आदमी को अच्छा ही सोचना चाहिए।
और एक और मैसेज जा रहा है ना समाज में कि सोशल मीडिया पे जो महिलाएँ या जो लोग आ रहे हैं, वो गलत इंटेंशन से ही आ रहे हैं। ऐसा मैसेज भी जाने लगा है कि अब इंस्टाग्राम आपकी बहू चला रही है, अरे बहुत गलत कुछ कुछ कांड हो रहा होगा, कुछ तो गलत होगा। तो ऐसी चीज़ें कभी भी आपके दिमाग में रहा कि नहीं, नहीं, नहीं ये सब नहीं करते हैं सोशल मीडिया वगैरह?
नहीं ऐसा नहीं हाँ, बस वैसे ही हम लोग का मतलब ऐसा था ना कि पहले पूरा बोरिंग सा लगता था, एक्सरसाइज़ किए, डॉक्टर आया, एक्सरसाइज़ किया और बस दिन ख़त्म।
एन्जॉय कर रहे हैं लोगों को। हुँ। हुँ।
तो हम लोग कुछ मतलब अच्छा अच्छा लगने के लिए ये इसका मन था तो ये वीडियो बना डाली।
हुँ। हुँ।
तो वीडियो तो शुरू में गया नहीं लेकिन 3-4 महीने बाद अच्छा रिस्पॉन्स आ गया।
हुँ।
व्यू मतलब वायरल हो गया वीडियो हमारा 2 वीडियो।
हुँ।
इसी कारण सब्सक्राइबर का अच्छा खासा हो गया तो हम लोग कंटिन्यू डालने लगे उस पे।
हुँ।
और कुछ दिन से हमारा Facebook पेज पे भी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है और
अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। देखिए ये इनके पास सिल्वर बटन है भाई, जो कोई भी सोशल मीडिया पे आता है, यूट्यूब पे आता है तो उसका एक सपना होता है, नहीं नूतन जी?
हुँ।
ये सपना होता है, ये अवार्ड है उनका और उन सबके मुँह पे एक तमाचा भी है एक तरह से, जो लोग आपको मतलब मना करते हैं कि ये मत करो, ऐसे मत करो, ये करो, ये अब इसके बाद क्या होगा? तो देखिए बहुत सारे रास्ता ओपन हो जाते हैं। और आजकल देखिए मतलब सरकारी नौकरी को लेके एक अलग तरह का मतलब लोगों में क्रेज़ तो है ही, लेकिन डिमोटिवेशन भी है। जिसको नौकरी नहीं मिल रही है वो परेशान है। आप सोचिए कि उन सबसे ये संदीप जी को देखिए कि ये किन परिस्थिति में आज। आप तो फिर भी सब कुछ ठीक है, नौकरी नहीं मिली चलो कोई बात नहीं, नहीं?
आ, मैं लगभग हद तक ठीक हूँ अभी।
हुँ, हुँ।
ऐसा हूँ कि लगता है कि हाँ, अब सब ठीक हो जाएगा धीरे-धीरे।
हुँ।
जी।
ऐसे लोगों को क्या कहेंगे जिनको एक नौकरी नहीं मिलती है, वो परेशान हो जाते हैं, डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं?
डिप्रेशन में तो कभी जाना ही नहीं चाहिए, हमेशा लोगों के बीच बैठे और उच्च विचार रखे और अगर सपोज़ कीजिए कोई चीज़ नहीं हो पा रहा है तो एक नहीं हो रहा है तो दूसरा रास्ता ज़रूर खुल जाएगा।
हुँ। हुँ। हुँ।
इसलिए कोई गलत आइडिया दिमाग
नहीं एक्चुअली बात ये है ना कि आपके साथ जो आपकी जैसी पत्नी है ना, वैसे सबके पास नहीं है ना लोग साथ देने वाले। नहीं? <chuckles> हुँ।
देखिए, सबका अपना-अपना सोच होता है, लेकिन अब हस्बैंड वाइफ़ को ही एक-दूसरे का साथ देना होता है तो ऐ ऐसा नहीं करना चाहिए जो लोग साथ छोड़ देते हैं या फिर जो भी हो।
हुँ। हुँ। गलत करते हैं, नहीं। क्या सपना है अब सोशल मीडिया पे क्या मतलब आगे क्या कुछ देखती होंगी ना कि, कि ये करना है अब?
बस सपना ये है कि लोगों के बीच पहचान बनाना।
पहचान बनाना।
हाँ।
नहीं पहचान बन गई है आपकी, अब पहचान बनाने में नया कुछ नहीं है।
और और बनाना है।
और बनाना है।
हाँ।
हुँ, अभी भी अभी भी आप ठी मतलब ठीक हो जाते हैं तो क्या लगता है आपको क्या बनना है आगे?
या फिर ऐसे क्या सोचते होंगे?
क्या?
कोई प्लानिंग तो होती होगी।
अभी ऐसा कुछ है नहीं, बस मुझे इसको खुश रखना है, बस बस।
हम्म। हम्म, आपको खुश रखना है।
ये खुश है तो मैं खुश हूँ। और कुछ नहीं चाहिए।
लड़ाई होती है कि नहीं कभी आप लोग में? किसी बात पे?
छोटा मोटा तो छोटा मोटा तो लड़ ही लेते हैं।
हम्म।
<laughs> वो लड़ाई नहीं है, वैसे ही हम लोग का होता है।
लड़ाई के बिना तो प्यार अधूरा होता है ना, छोटा-मोटा तो होते रहता है वो तो।
अच्छा। अच्छा, सोशल मीडिया पे जैसे वीडियो वगैरह बनाती होंगे आप, एडिटिंग कौन करते हैं आप लोग का? आप लोग दोनों मिल के कैसे?
ये इसका आइडिया रहता है ऐसे ऐसे वीडियो बनाना है और एडिट मैं करता हूँ बैठ के।
हम्म। उसमें लड़ाई होता है कि नहीं? वो एडिटिंग में बहुत लड़ाई होती है भाई।
हाँ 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 ये मैं मैं मना करता हूँ तो इसको अच्छा नहीं लगता, ये कर बोलती है तो मैं मतलब कुछ हो जाता है कोई
ये वाला फुटेज नहीं रखना है, तो ये रखना है। हम्म।
नहीं, ये बोलते
टॉपिक पे।
हम्म।
हैं कि हम जब तक एडिटिंग कर रहे हैं तुम चल चली जाओ खाना बनाओ, हमको मतलब अकेले करने दो।
अकेले करने दो एडिटिंग।
हाँ, फिर तुम आना तो लास्ट में देख लेना, फिर तब डिसाइड करना अच्छा है या नहीं।
हम्म। हम्म, तो एडिटिंग को लेके होता है, ये हमारे साथ भी होता है। ये हर न्यूज़ वाले चाहे कोई भी हो, वीडियो सबको जो रिकॉर्ड करता है उसको अपना वीडियो प्यारा होता है, जो एडिट करता है वो काट के हटा देता है।
<laughs>
तो ये चीज़ें एडिटर के साथ होता है हमेशा। लेकिन फिर भी मतलब और चीज़ें मतलब आप लोग को देख के बहुत अच्छा लगता है सीरियसली, और उन सब लोगों तक ये जो भी मैसेज जा रहा है ये अच्छा लगता है, ऐसी चीज़ों को शेयर कीजिए कि देखिए कितना अच्छा बात है कि लोग मिल के रहें तो कितनी अच्छी चीज़ होती है। नहीं तो अगर अच्छे से आपका आपका जीवन साथी अच्छा ना हो या अच्छे से नहीं रह रहे हो आप लोग, तो एक अच्छा खासा लाइफ भी गटर बन के रह जाता है बस। और नहीं तो इतनी बुरी परिस्थिति भी हो जाए तब भी अच्छा रहता है। कितना खर्च हुआ आपके इलाज में? सुने बहुत ज़्यादा खर्च हो गया है।
मेरे पापा की जीवन भर की कमाई चली गई मेरे पीछे, फिर भी अभी तक कुछ बोले नहीं है वो।
मेरे पीछे।
फिर बोलते टेंशन मत लो मैं अभी हूँ। ऐसा सीधा मतलब वाक्य में बोल सकते हैं आप।
हम्म। हम्म।
अगर मेरी बीवी मेरी हिम्मत है तो मेरे मम्मी पापा मेरी ताकत है।
हम्म। हम्म।
बस इस ये तीनों के
पूरी कमाई खर्च हो गई एक नौकरी के लिए। अब आप क्या लगता है कि कभी ठीक हो जाए तो ये भरपाई करे इन चीज़ों को? हम्म।
करने का तो पूरा कोशिश रहेगा मुझे, बाकी भगवान की मर्जी और लोगों पर डिपेंड करता है ये।
हम्म। हम्म। आपको क्या लगता है आप ठीक कर देंगे एकदम? आधा तो ठीक कर दिए।
देखिए, मेरा तो जो मेहनत है हम तो करते ही हैं और भगवान का।
हम्म। हम्म। भगवान का। चलिए, बहुत अच्छा लगा। और ऐसी कहानियां हम चाहते हैं कि आप लोग के सामने लाएं, क्योंकि हर तरफ नाउम्मीदी नहीं है, बहुत चीज़ें अच्छी हैं जिसे आप लोग देखिए, सोचिए, समझिए और सोशल मीडिया के इस दौर में पॉजिटिव रूप से इस्तेमाल कीजिए उसका, ताकि लाइफ ख़राब ना हो, लोगों का बने। बाकी आप राय क्या देते हैं कमेंट करके बताइएगा। sach Bihar पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।